हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे chocolatebusiness के बारे में, जो Homemadechocolate का बिजनेस आप घर बैठे किस तरीके से कर सकते हो। फ्रेंड्स, सबसे पहली बात, आप कोई भी चीज बनाने से पहले, चाहे वो केक्स है, चॉकलेट्स है या कोई भी other food item, bakery item बनाने से पहले सबसे पहले अपने हेयर को कवर कर लीजिए। ओके, देन आपको हैंड ग्लव्स पहन लेना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर चीज आपको हाइजीनिकली प्रिपेयर करना है। अब देखिए, कोई भी चॉकलेट जब बनाते हैं, आप चाहो तो प्योर चॉकलेट का यूज करो या फिर कंपाउंड चॉकलेट का। आज जो है मैं सबसे पहले आ, ये करने वाली हूँ। देखिए, सबसे पहले चॉकलेट की शाइन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चॉकलेट में शाइन लाने के लिए आपके जो भी मोल्ड है, यहाँ पे मैं लिकर चॉकलेट बना रही हूँ, तो यहाँ पे देखिए मैं चॉकलेट के मोल्ड को अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। टिश्यू पेपर की सहायता से कीजिए, अच्छे से क्लीन कीजिए, आपकी चॉकलेट में बहुत अच्छी सी शाइन आएँगी। देन सेकेंड वन, यहाँ पे मैं वैनलीर का डार्क कंपाउंड यूज कर रही हूँ। मैं दो तरीके की चॉकलेट आज बना रही हूँ फ्रेंड्स, एक मिल्क कंपाउंड के साथ, एक डार्क कंपाउंड के साथ। सिंपल बात है, कोई भी आपको चॉकलेट में स्टेबलाइजर डालने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ठीक है। सिर्फ आपको क्या फॉलो करना है मैं बताती हूँ। सबसे पहले चॉकलेट को तो थर्टी थर्टी सेकेंड माइक्रोवेव कीजिए, उसे रूम टेम्परेचर पे लाइएगा, ठीक है। अच्छे से मेल्ट होने के बाद देन आपको इस तरीके से मोल्ड में डाल देना है, ठीक है। अच्छे से टैप कीजिए ताकि कोई भी एयर बबल्स ना रहे, ठीक है। मैं एक साथ काफी सारे मोल्ड फिल कर रही हूँ क्योंकि काफी ज्यादा क्वांटिटी में यहाँ पे मुझे चॉकलेट्स बनानी है, ठीक है। तो ये एक इम्पोर्टेंट टिप्स है कि सबसे पहले मोल्ड को क्लीन कर लेना है अच्छे से ताकि आपकी चॉकलेट्स में शाइन आए। देन सेकेंड वन, चॉकलेट का टेम्परेचर। चॉकलेट को मेल्ट होने के बाद उसे रूम टेम्परेचर पे लाइएगा, कोई भी लम्स ना रहे, ये चीज का ध्यान रखिए चॉकलेट में। ओके, देन चॉकलेट को इस तरीके से मोल्ड में डालने के बाद आपको पांच से दस मिनट बाहर ही रखना है। उसके बाद आपको रख देना है फ्रीजर में, ठीक है। फ्रीजर में रखिए या फ्रिज में रखिए, मैंने यहाँ पे फ्रीजर में रखा, पांच मिनट में ये सेट हो जाएगी। सेम वे से ये देखिए, अभी बाकी भी चॉकलेट मैंने यहाँ पे मोल्ड में पोर करके रखी थी, तो ये भी पांच से दस मिनट बाहर थी तो अच्छे से ये सेट हो जाती है, ठीक है। अभी देखिए मैंने फ्रीजर में जो मोल्ड रखा है उसी के ऊपर मैं ये सेकंड मोल्ड और थर्ड मोल्ड रख रही हूँ, क्योंकि ऑलरेडी जो एक मोल्ड था वो सेट हो चुका है, ठीक है। बट प्रॉपर सेट होने के लिए हमें कैसा पता चलेगा कि ये चॉकलेट प्रॉपरली सेट हुआ है, ठीक है। आपको क्या करना है, ये देखिए मेरी चॉकलेट सेट हो गई है, बट आपको कैसे पता चलेगा, मोल्ड के बॉटम साइड में है ना फ्रेंड्स, आपको पूरा क्लीन दिखाई देगा, मीन्स कोई भी एयर बबल्स नहीं रहेंगे या आपको समझ में आएगा कि ये चॉकलेट सेट हो गई है, ठीक है? तो यहाँ पे आपको अच्छे से इसे डिमोल्ड करना है, ओके? हल्का सा प्रेस करना है इस तरीके से। आप देख रहे हो मैं किस तरीके से कर रही हूँ, बहुत इजीली हो जाता है। और हैंड ग्लव ज़रूर पहनिएगा, मैं इसलिए बोल रही हूँ। ये देखिए कितनी शाइन वाली हमारी चॉकलेट बन के रेडी है। ये कंपाउंड से बनी है, वैनडीर ब्रांड का मैंने कंपाउंड यूज किया है। आप चाहो तो कोलेट भी यूज करो, कोलेट भी बहुत स्टेबलाइजर मतलब चॉकलेट जो है काफी अच्छी बनती है, ओके, काफी स्टेबल चॉकलेट बनती है। ये देखिए, ये तो छोटी बैच मैंने बनाई, काफी सारे मुझे चॉकलेट्स बनाने थे, तो यहाँ पे एक बैच मैंने बना ली है, ओके। अभी सेम वैसे मुझे मिल्क कंपाउंड के साथ भी बनाना था। तो अब देखिए फ्रेंड्स, आप डार्क चॉकलेट कंपाउंड के साथ आप रफ एंड टफ काम कर सकते हो, बट जब मिल्क चॉकलेट की बारी आती है या व्हाइट कंपाउंड चॉकलेट की बारी आती है ना, तो वो चॉकलेट जो होती है कंपाउंड चॉकलेट काफी डेलिकेट होती है। तो आपको जो है ना थर्टी सेकंड का गैप दे दे के ही आपको मेल्ट करना है, ठीक है, ये बहुत जरूरी है। और फाइनली जितनी फाइनली आप चॉकलेट को चॉप करते हो कंपाउंड चॉकलेट को, उतनी ज्यादा वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये चीज का ध्यान रखो, जब भी आप डार्क चॉकलेट के साथ काम कर रहे हो तो आप उसे एक मिनट के लिए भी आप अगर माइक्रोवेव करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर आप व्हाइट चॉकलेट और मिल्क चॉकलेट के साथ काम कर रहे हो तो आपको थर्टी थर्टी सेकंड का गैप देके ही आपको उसे मेल्ट करना है। अब बारी आती है रैपिंग की, ठीक है। हमेशा आपको यहाँ पे इस तरीके से आपको रैप करना है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे चॉकलेट रैप करने के लिए आपको लगेगा सबसे पहले यहाँ पे फॉइल, ठीक है, आपको कटआउट्स मिल जाएँगे। देन यहाँ पे आपको लगेगा जेलेटिन रैप, ओके, और यहाँ पे ट्विस्टर मीन स्ट्रिंग। तो यहाँ पे इस तरीके से आपको पैक करना है। सबसे पहले आपको फॉइल में पैक करना है, चॉकलेट फॉइल आती है। देन उसके बाद आपको जेलेटिन रैप जो है उसमें पैक करना है। देन ट्विस्टर की सहायता से आपको इसे ट्विस्ट करना है, मीन्स स्ट्रिंग जो आती है आप रेड कलर की देख रहे होंगे, ठीक है। अब जो है चॉकलेट को रूम टेम्परेचर पे ही रखना है। अगर आपकी प्लेन चॉकलेट है ना फ्रेंड, तो इसे रूम टेम्परेचर पे ही रखिए, कुछ नहीं होगा इसे, ठीक है। सिर्फ मैंने जो तरीका बताया एज इट इज फॉलो करो, घर बैठे ही आप बहुत अच्छे से आप चॉकलेट का बिजनेस कर सकते हो, ठीक है। होप सो आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो लाइक कमेंट शेयर।